Koi Mil Gaya फेम actor Rajat Bedi के खिलाफ सोमवार शाम अंधेरी में कथित तौर पर लापरवाही से गाड़ी चलाने और अपनी कार से एक पैदल यात्री को टक्कर मारने का मामला दर्ज किया गया है। पुलिस के मुताबिक हादसा शाम साढ़े छह बजे करीब हुआ। पीड़ित की पहचान उनचालीस वर्षीय राजेश दूत के रूप में हुई है, जो अंधेरी की एक झुग्गी बस्ती का निवासी है। कूपर अस्पताल में राजेश की हालत मृत घोषित कर दी गई है। इस बात की जानकारी देते हुए पुलिस स्टेशन के एक अधिकारी ने कहा, दुर्घटना के बाद Rajat bedi पीड़िता को कूपर अस्पताल ले आए और फिर मामले को रिपोर्ट कराने के लिए पुलिस स्टेशन आए। अभिनेता ने दावा किया कि पैदल यात्री नशे में था और अचानक कार के सामने आ गया। हम सीसीटीवी कैमरों की जांच करेंगे और घटनाओं के क्रम का पता लगाने के लिए गवाहों का पता लगाएंगे। Rajat bedi के खिलाफ आईपीसी की धारा दो सौ उनहत्तर, तीन सौ अड़तीस और एमवी एक्ट की धारा एक सौ चौरासी के तहत तेज और लापरवाही से वाहन चलाने से गंभीर चोट लगने का मामला दर्ज किया गया है। हालांकि मीडिया से बातचीत में रजत के बिजनेसमैन मैनेजर श्रीदेवी शेट्टी ने इस बात पर सफाई दी है। उन्होंने कहा कि वो शख्स नशे में था और अचानक कहीं से सामने आ गया। रजत जल्दबाजी में गाड़ी नहीं चला रहे थे, वो तुरंत उसे कूपर अस्पताल लेके गए और उनका इलाज करवाया। उन्हें खून नहीं मिल रहा था तो रजत ने उसका भी इंतजाम किया और साढ़े बारह एक बजे तक अस्पताल में रहे। रजत का दोस्त अभी अस्पताल में है जो दवा और इलाज की देखभाल कर रहे थे, लेकिन फिर भी वो नहीं बच सके, जिसकी उन्होंने खुद पुलिस को सूचना भी दी। Rajat bedi को ऋतिक रोशन की फिल्म Koi Mil Gaya में राज सक्सेना की भूमिका के लिए जाना जाता है। उन्होंने रक्त, खामोश और रॉकी द रिबेल सहित 40 से अधिक फिल्मों में काम किया है। तो क्यों दोस्तों, आपको क्या लगता है Rajat bedi को सजा मिलनी चाहिए या नहीं? हमें कमेंट सेक्शन में अपनी राय कमेंट करके जरूर बताएं। और दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।